हेलो एवरीवन, आज से हम Transfer of Property Act 1882 की एक सीरीज शुरू कर रहे हैं। इसके अंदर हम पूरा का पूरा Transfer of Property Act cover कराएँगे इस डिजिटल बोर्ड के ऊपर। यूट्यूब पे हम कुछ वीडियोस अपलोड करेंगे, बाकी का मेरा पूरा कोर्स जो होगा Transfer of Property Act, जिसके अंदर हम सारे मेजर माइनर सारे टॉपिक्स कवर करेंगे। ये पूरा लेक्चर आपको मेरी ऐप के ऊपर मिलेगा। मेरी ऐप है Theory of Abrogation, जो आप playstore से डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में हम लोग सिर्फ समझेंगे कि Transfer of Property Act है क्या, इसका ऑब्जेक्ट क्या है, इसके एप्लीकेशन के बारे में। ठीक है, तो देखिए Transfer of Property Act 1882, थोड़ी थोड़ी बेसिक बातें समझते हैं Transfer of Property Act के बारे में। देखिए क्या समझ में आ रहा है, ट्रांसफर, ट्रांसफर मतलब एक आदमी द्वारा दूसरे आदमी के पास कोई चीज ट्रांसफर करना। प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी कुछ भी हो सकती है। अब यहां पे देखिए प्रॉपर्टी से पहले ना तो मूवेबल लिखा है ना तो इमूवेबल लिखा है, मतलब प्रॉपर्टी खाली प्रॉपर्टी लिखा हुआ है, ना तो ये कहा गया कि मूवेबल प्रॉपर्टी, ना तो ये कहा गया इमूवेबल प्रॉपर्टी। तो इससे पता चलता है कि इसके अंदर जो एप्लीकेशन है Transfer of Property Act का, वो कहीं ना कहीं मूवेबल और मूवेबल दोनों पे ही है, इसीलिए इसका नाम सिर्फ नॉर्मल प्रॉपर्टी है। तो Transfer of Property Act 1882, 1818, 1882 का ये कानून है। तो ये है Transfer of Property Act 1882। ठीक है, अब इसके बारे में कुछ और बातें जान लेते हैं, जैसे the act was enacted on 17 February 1882। ये जो कानून है Transfer of Property Act का, ये इनैक्ट हुआ था 17 फरवरी 1882 में। इनैक्ट का क्या मतलब? मतलब एक तरीके से कानून बन गया था, अप्रूव हो गया था, लेकिन ये लागू हुआ है 1 जुलाई 1882 को। याद रखिएगा यहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इन जगह से क्वेश्चन फ्रेम हो जाते हैं, प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछ जा-, पूछे जाते हैं, और कई बार क्या होता है कि स्टूडेंट इन चीजों पे ध्यान नहीं देते हैं। तो ये इनैक्ट हुआ 17 फरवरी 1882 को, यानी ये कानून, कानून तो बन गया था सत-, 17 फरवरी 1882 को, 17 फरवरी 1882 को ये कानून बन गया था। And it came into force, लागू हो गया है, इसका इंप्लीमेंटेशन हुआ है 1 जुलाई 1882 से। The act consist 8 chapters, 8 chapter है इसके अंदर, और 137 सेक्शंस है, बहुत ज्यादा सेक्शंस नहीं है, तो टोटल 137 सेक्शंस है। अब इसके बाद आता है मीनिंग। Transfer of Property का मतलब क्या होता है? देखिए अब Transfer of Property जो है, ये जो एक्सप्रेशन है इसको डिफाइन किया गया है सेक्शन 5 के अंदर TPA के, वो अभी हम लोग आगे कवर करेंगे, जहां पे एक लिविंग पर्सन दूसरे लिविंग पर्सन को प्रॉपर्टी को ट्रांसफर करता है। ठीक है, वो सेक्शन 5 में हम लोग जाके डिटेल में समझेंगे। अब यहां पे हम लोग आते हैं अब बात आती है Transfer of Property Act के एप्लीकेशन की। देखिए, अब सबसे पहले हम लोग ये समझ लेते हैं कि प्रॉपर्टीज जो है कितने तरीके से ट्रांसफर होती है। प्रॉपर्टीज जो होती हैं, जो हमारी संपत्तियां होती हैं, वो हमारे पास से दूसरे के पास कितने तरीके से ट्रांसफर हो सकती है, आप गेस करिए। हम लोग एक एक पॉइंट को समझते हैं। अब देखिए, बहुत सारे ऐसे तरीके हैं जिनके जरिए प्रॉपर्टीज जो है एक से दूसरे के पास जाती है। जैसे आप प्रॉपर्टीज को सेल कर सकते हैं, लीज पे दे सकते हैं, मॉर्गेज कर सकते हैं, एक्सचेंज कर सकते हैं, गिफ्ट पे दे सकते हैं। इसके साथ साथ एक्शनेबल क्लेम, अभी हम लोग आगे पढ़ेंगे एक्शनेबल क्लेम के बारे में। एक्शनेबल क्लेम जो है ये भी ट्रांसफर हो सकता है। उसके साथ साथ प्रॉपर्टीज जो है वो ट्रांसफर होती है बाय ऑपरेशन ऑफ लॉ। हम लोगों ने जाना कि प्रॉपर्टीज जो है दो तरीके से ट्रांसफर हो रही है। एक तो प्रॉपर्टीज ट्रांसफर हो रही है जिसको हम लोग कह सकते हैं बाय एक्ट ऑफ पार्टीज। देखिए, various modes of transfer of property by act of parties. एक तो प्रॉपर्टी ट्रांसफर हो रही है by act of parties. By act of parties का मतलब कि हम और आप हैं, हमने आपके साथ सौदा किया, हम आपको अपनी प्रॉपर्टीज, अपनी कोई प्रॉपर्टी बेच रहे हैं, हमने प्रॉपर्टी का दाम बताया पांच लाख रुपए, आपने पैसा दिया, हमने प्रॉपर्टी ट्रांसफर कर दिया। ये हमारे आपके एक्ट से हो रही है। सेम चीज आप देखेंगे लीज में भी होगी, मॉर्गेज में भी होगी, एक्सचेंज में भी होगी, गिफ्ट में भी होगी। इन सब जगह पे देखिएगा कि ट्रांसफरर ट्रांसफरी, ट्रांसफरर ट्रांसफरी, दो पार्टी आपको होगी, एक ट्रांसफर कर रहा होगा और एक ट्रांसफरी होगी, एक से दूसरे के पास प्रॉपर्टी जा रही होगी। तो ये बाय एक्ट ऑफ पार्टीज है। तो देखिए इसमें क्या लिखा हुआ है, TPA applies only on transfer by act of parties. तो TPA जो है सिर्फ एक्ट ऑफ पार्टीज के ऊपर लागू होता है। Transferred between two living person, इसके अंदर क्या आता है, सेल हो गया, लीज हो गया, मॉर्गेज, एक्सचेंज, एक्शनेबल क्लेम। अब दूसरा मोड है ट्रांसफर करने का प्रॉपर्टी का by operation of law. By operation of law का मतलब क्या हुआ? बाय ऑपरेशन ऑफ लॉ का मतलब कि ऑटोमेटिकली लॉ से ऑटोमेटिकली ट्रांसफर हो जाना। भाई एक्ट ऑफ पार्टीज में कि हम सौदा कर रहे हैं आपके साथ, आपको ट्रांसफर कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन ऑटोमेटिक ट्रांसफर हो जाना, बिना कुछ करे ही ट्रांसफर हो रही है, ये कैसे हो सकती है? देखिए अब ऑटोमेटिक कैसे ट्रांसफर होती है। By operation of law property here transferred automatically by the process of law. Law का एक प्रोसेस होगा, मतलब लॉ ने बता दिया कि प्रॉपर्टी अपने आप से ट्रांसफर हो जाएगी। वो ऑटोमेटिकली होती कैसे, ये समझिएगा। TPA does not apply in this kind of transfer. तो TPA जो है इस तरह के ट्रांसफर पर लागू नहीं होती है। किस तरह के ट्रांसफर पे? बाय ऑपरेशन ऑफ लॉ, ठीक है। इसका कुछ अपवाद है, जैसे एक्सेप्शन दिए गए हैं सेक्शन 57 में, चैप्टर 4 में। अब हम लोग देखते हैं कि इस तरह के ट्रांसफर में किस तरह की चीजें आती हैं। देखिए हम्म, बाय ऑपरेशन ऑफ लॉ के अंदर क्या क्या चीजें आती हैं? जब कोई इंसान जो है आप वसीयत करता है, जब कोई इंसान मरने से पहले वसीयत करता है, वसीयत उसने करी, उसके बाद वो मर गया, अब जो उसने वसीयत करी है प्रॉपर्टी जो है वो ऑटोमेटिकली लॉ के प्रोसेस द्वारा जो है बढ़ गई जो उसने वसीयत करी। देखिए ऑपरेशन ऑफ लॉ है। लॉ ऑफ इनहेरिटेंस जो होता है, अब मैंने कोई वसीयत नहीं करी लेकिन हमारा कानून बताया गया है कि हमारे मरने के बाद कैसे प्रॉपर्टी बटेगी। भाई कोई भी इंसान कभी भी मर सकता है तो उसकी प्रॉपर्टी किस हिसाब से बांटी जाएगी, तो वहां पे लॉ ऑफ इनहेरिटेंस लागू होता है। अब हम मर गए, मेरी प्रॉपर्टी जो है किस हिसाब से बटेगी, अब वहां पे by operation of law, law के प्रोसेस से वो ट्रांसफर हो रही है, तो इसके ऊपर TPA लागू नहीं होता है। इसके ऊपर क्या लागू होता है, इसके लिए हमारे पास पर्सनल लॉज हैं, जैसे मुस्लिम लॉ हो गया, हिंदू लॉ हो गया, ठीक है, तो इसके ऊपर TPA नहीं लागू होता क्योंकि उनके लिए तो अलग सेपरेट लॉज बने हुए हैं। फिर उसके बाद आता है जैसे इसी के अंदर बाय ऑपरेशन ऑफ लॉ में transfer in case of insolvency की कार्रवाई हो गई, फोरफीचर की कार्रवाई हो गई, अगर कोई सेल होती है in execution of court's decree. अब देखिए कोर्ट को आमतौर पे जैसे हमने बताया कि जो TPA के अंदर प्रॉपर्टी जो है वो टू लिविंग पर्सन के बीच में ट्रांसफर होती है, तो पहली चीज कोर्ट जो है उसको लिविंग पर्सन नहीं माना गया है, तो कोर्ट के ऑर्डर द्वारा कोई सेल हो रहा है तो वो ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी नहीं है, ठीक है। आगे अभी हम लोग सेक्शन 5 में इस चीज को जानेंगे। तो अगर कोई चीज ट्रांसफर हो रही है इंसॉल्वेंसी की कार्रवाई में, फोरफीचर द्वारा, या कोई सेल हो रही है एग्जीक्यूशन ऑफ कोर्ट्स डिग्री, तो इसको भी हम ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी नहीं मानेंगे और उसके ऊपर transfer of property act लागू नहीं होगा। इसको हम लोग मानेंगे कि ये बाय ऑपरेशन ऑफ लॉ हो रहा है, transfer by orders of court. तो अब आपको एक ये बात समझ में आ गई होगी कि प्रॉपर्टीज बहुत तरीके से ट्रांसफर होती है। हम किसी को बेचते हैं, मॉर्गेज करते हैं, लीज पे देते हैं, ये सारे टॉपिक्स अभी TPA में आएंगे। मॉर्गेज करते हैं, बंधक पे देते हैं, बेचते हैं, गिफ्ट करते हैं, ठीक है, लीज पे देते हैं। तो बहुत सारे मेथड्स हैं प्रॉपर्टी के ट्रांसफर होने के लिए। उसी के साथ साथ प्रॉपर्टी जो है वसीयत करने से भी ट्रांसफर होती है, इनहेरिटेंस के द्वारा भी ट्रांसफर होती है, ठीक है, उसी के साथ साथ कोर्ट के आदेश द्वारा भी ट्रांसफर होती है। तो TPA जो है वो सिर्फ लागू होता है transfer of property by act of parties, जहां पे पार्टीज के एक्ट द्वारा एक प्रॉपर्टी जो है दूसरे के पास ट्रांसफर होती है, TPA सिर्फ उस पर लागू होता है, ना कि बाय ऑपरेशन ऑफ लॉ। तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है इस तरीके से, जैसे क्वेश्चन एक तो हमने आपको बताया कि पूछा जाता है कि TPA कब लागू हुआ, एक यहां से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। इससे क्वेश्चन पूछा जाता है कि जैसे TPA जो है किसके ऊपर लागू होता है, जैसे पूछ लेगा आपसे TPA किस तरह के ट्रांसफर पर लागू होता है, बाय एक्ट ऑफ पार्टीज का एक ऑप्शन दे दिया उसने आपको, बाय ऑपरेशन ऑफ लॉ पे दे दिया, बाय बोथ दे दिया, या नन ऑफ द अबव दे दिया। तो आप क्या चुनेंगे, बाय एक्ट ऑफ पार्टीज। कुछ अगर उसके एक्सेप्शन है उसको काउंट नहीं किया जाएगा, मेनली जो है ये बाय एक्ट ऑफ पार्टीज के ऊपर ही लागू होता है। ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी के अभी हम लोग प्रियम्बल में चल के पढ़ेंगे। अब देखिए आया इसका प्रियम्बल।
प्रियम्बल क्या होता है? देखिए, हर कानून के अंदर एक प्रियम्बल डाला जाता है जो हमें यह बताता है कि जो लेजिस्लेचर्स हैं जो इस कानून को बना रहे हैं उनका क्या उद्देश्य है, वो क्या अचीव करना चाहते हैं, किस लिए इसको बना रहे हैं, ठीक है। तो TPA का प्रियम्बल क्या कहता है, काफी इंपॉर्टेंट है TPA का प्रियम्बल, देखिएगा। TPA का प्रियम्बल कह रहा है, इसका प्रियम्बल कह रहा है whereas it is expedient, जहां पे ऐसी जरूरत पड़ी और जहां पे ऐसा उचित हुआ, to define and amend certain parts of the law relating to the transfer of property by act of parties, by act of parties. अब इसकी वर्डिंग्स के ऊपर ध्यान दीजिए। Whereas it is expedient to define and amend, इसका प्रियम्बल कह रहा है कि इसको इनैक्ट किया गया है TPA को किस लिए, डिफाइन करने के लिए और अमेंड करने के लिए। Certain parts of law, certain, certain parts of law relating to transfer of property by act of prop-, by act of parties. तो ये कह रहा है कि इसको डिफाइन और अमेंड करने के लिए लाया गया है। ये जो TPA का एक्ट है, Transfer of Property Act 1882, इसको डिफाइन और अमेंड, अमेंड करने के लिए लाया गया है। यहां पे आप गौर करिए, जब आप कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर पढ़ेंगे 1973, कोड ऑफ सिविल प्रोसीजर पढ़ेंगे 1908, तो आप देखेंगे कि उनके प्रियम्बल में एक्सप्रेशन इस्तेमाल हुआ है कंसोलिडेशन का, कंसोलिडेट करने के लिए। प्रियम्बल में कंसोलिडेट का वर्ड इस्तेमाल हुआ है। अब आप जब इसके बारे में जानेंगे कि ये कंसोलिडेट का वर्ड इस्तेमाल हुआ है और यहां पे इस्तेमाल हुआ है वर्ड्स डिफाइन और अमेंड, इसके बीच, बीच में खेल क्या है। देखिए, कंसोलिडेट का मतलब होता है कि कलेक्ट करना। अगर किसी एक्ट के अंदर ये एक्सप्रेशन इस्तेमाल करते हैं कि इसको लाया गया है, it is expedient कि इसको कंसोलिडेट किया जा सके, डिफाइन किया जा सके, अमेंड किया जा सके, तो इसका मतलब है कि जो ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी से जुड़े हुए जितने भी कानून हैं ये सबको उठा के TPA के अंदर इसने भर दिया, अगर कंसोलिडेट का वर्ड इस्तेमाल होता। लेकिन यहां पे कंसोलिडेट का वर्ड इस्तेमाल नहीं हुआ है, तो इससे हमें पता चलता है कि ये Transfer of Property Act जो है कंसोलिडेट नहीं कर रहा है सारे ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टीज को। इसका मतलब है कि इसके अंदर कमियां हैं, ये सारे ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टीज पे लागू नहीं हो रहा है। इसके प्रियम्बल से ही समझ में आ रहा है। प्रियम्बल तो खाली हमें इतना कह रहा है कि ये डिफाइन कर रहा है और अमेंड कर रहा है सर्टेन पार्ट्स, मतलब कि कुछ कानून पहले से रहे होंगे जिनको ये डिफाइन कर रहा है, उनको एक एग्जैक्ट मीनिंग दे रहा है और उसके साथ साथ उसके अंदर कुछ संशोधन कर रहा है, कुछ अमेंडमेंट कर रहा है। Certain parts of the law relating to the transfer of property by act of parties, सिर्फ बाय एक्ट ऑफ पार्टीज के ऊपर, जो बाय एक्ट ऑफ पार्टीज से रिलेटेड ट्रांसफर है सिर्फ उसी को ये डिफाइन कर रहा है, अमेंड कर रहा है। बाय ऑपरेशन ऑफ लॉ से तो कोई मतलब ही नहीं है, जो भी हम लोगों ने ऊपर देखा।
Transfer between living person. It is hereby enacted as follows. Thus, it is clear from the preamble that TPA applies only on transfer of property by act of parties and not by operation of law, and it is not exhaustive. मतलब कि Transfer of Property Act एक कंप्लीट एक्ट या कोड नहीं है जिसके अंदर प्रॉपर्टीज के ट्रांसफर से रिलेटेड सारे कानून हो। भाई बहुत सारे ऐसे ट्रांसफर हैं जिनके ऊपर ये लागू नहीं होता है। जैसे फॉर एग्जांपल अभी हम लोग आगे पढ़ेंगे, जैसे सेल ऑफ गुड्स एक्ट है। अब मूवेबल प्रॉपर्टी से related sale of goods act 1930 उसके ऊपर लागू होता है, वो इससे गवर्न नहीं होता। आगे अभी हम लोग और भी चीजें देखेंगे। तो इससे हमें यह पता चल गया कि TPA applies only transfer of property by act of parties and not by operation of law and it is not exhaustive. तो हमें पता चल गया कि ये एग्जॉस्टिव नहीं है। उसी के साथ साथ अब आप देखेंगे कि हमने ये जो पीडीएफ तैयार किया है इसके अंदर इस चीज को मेंशन भी किया है कि हम्म, note in preamble expression used define and amend. Preamble के अंदर जो एक्सप्रेशन इस्तेमाल किया गया है define and amend and not to consolidate, it means it does not contain complete law for all kinds of transfers in India. इसका मतलब कि हर तरह के जो ट्रांसफर्स होते हैं, प्रॉपर्टी का जो ट्रांसफर होना होता है, उन सारों को ये नहीं गवर्न करता है। ठीक है, अब आगे हम लोग बढ़ते हैं। अब ये बोल रहा है कि the act has modified, the act has modified, एक minute, hmm, the act has modified and make changes in some of the rules which existed before its enactment. It is not a complete code for, code for all kind of transfers in India. It completes Indian Contract Act 1872 as it is a law, as it is also evident from section 4 of the TPA. ठीक है, अब देखिए ये क्या बता रहा है कि इस TPA ने क्या करा कि जो कानून यहाँ पे चला आ रहा था, इंग्लिश लॉ और जो इक्विटी की मैक्सिम्स थी, जस्टिस, इक्विटी, गुड कॉन्शियंस, उसके बेसिस पे यहाँ पे जो प्रॉपर्टी के जो मामलात थे देखे जाते थे। ठीक है, तो ये कह रहा है the act has modified and make changes in some of the rules which existed before its enactment. तो 1882 से पहले जो चले आ रहे थे, जो इंग्लिश लॉ के कानून थे, इक्विटी के कानून थे, उन्हीं को इसने मॉडिफाई किया है और उसके अंदर चेंजेस करे जो इससे पहले थे। और it is not a complete code, ये कंप्लीट कोड नहीं है for all kinds of transfer, it completes Indian contract act 1872। अब देखिए यहाँ पे ये Transfer of Property Act जो है ये आपके इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 को कंप्लीट करता है। इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 का है, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 का है, Transfer of Property Act 1882 का है, 10 साल का बीच का डिफरेंस है दोनों में। तो इससे हमें यह पता चल रहा है, अब आप अगर ट्रांस इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट पढ़ेंगे तो इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में एक तरीके से लीगल एग्रीमेंट होते हैं, एक कॉन्ट्रैक्ट होता है पार्टीज के बीच में। आप कॉन्ट्रैक्ट किस लिए करते हैं? किसी वजह से करते हैं ना कॉन्ट्रैक्ट। जैसे हमने आपको अपनी प्रॉपर्टी देना तो हमारे आपके बीच में एक समझौता, एक कॉन्ट्रैक्ट ही तो होता है। अब हमने आपके साथ समझौता तो कर लिया, कॉन्ट्रैक्ट तो कर लिया प्रॉपर्टी ट्रांसफर करने के लिए, लेकिन प्रॉपर्टी कैसे ट्रांसफर होगी इसका तो कोई कानून ही नहीं है। तो 1872 में हम ये कानून तो लिया है इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का कि चलो कॉन्ट्रैक्ट कैसे होगा, लेकिन अब प्रॉपर्टी कैसे ट्रांसफर होगी इसका कोई कानून ही नहीं है हमारे पास, क्योंकि कानून तो हमें मिल रहा है वो तो Transfer of Property Act 1882 में मिल रहा है, तो बीच में 10 साल का डिफरेंस आ रहा है। तो अब अगर आप कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में कोई कॉन्ट्रैक्ट करते हैं प्रॉपर्टी ट्रांसफर करने के लिए, तो वो प्रॉपर्टी ट्रांसफर किस कानून से होगी? वो कानून है Transfer of Property Act 1882 का। अब आप सोच रहे होंगे बीच में जो 10 साल का गैप है 1872 से 1882 के बीच में, इसमें जो है जो Transfer of Property थी, जो प्रॉपर्टी ट्रांसफर होती थी, वो कौन से कानून से गवर्न होती थी? देखिए वही हमने आपको बताया कि वो इंग्लिश लॉ जो था वो उससे गवर्न होती थी, इक्विटी से गवर्न होती थी, इक्विटी, जस्टिस, गुड कॉन्शियस, इस कानून से गवर्न होती थी। मतलब इसका मतलब ये हो गया कि काफी हद तक वो जजेस के डिस्क्रिप्शन के ऊपर होती थी कि जहां पे जजेस को लगता था कि यहाँ पे उचित है करना, या यहाँ पे ये हमारा कॉन्शियस गवाही दे रहा है, ये यहाँ पे लग रहा है कि न्याय हो रहा है, तो इन बेसिस पे और इंग्लिश लॉ के बेसिस पे ही काम चलता था। फिर 1882 में जब 1 जुलाई को 1882 में TPA लागू हो गया तो फिर चीजें जो है TPA से लागू होना शुरू हुई। अदरवाइज इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 में आया, ये 1882 में आया है, तो ये इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट को कंप्लीट करता है। ये चीज आपको सेक्शन 4 में भी मिल जाएगी। Between 1872 and 1882 the transfer of property under contract was regulated by English law and principles of justice, equity and good conscience. अब इसके बाद आते हैं हम लोग छठे पॉइंट पे।
Hmm, it mainly deals in transfers of immovable properties. देखिए अब क्वेश्चन ये भी पूछ लिया जाता है कि क्या TPA मूवेबल प्रॉपर्टी के ऊपर लागू होता है या ये इमूवेबल प्रॉपर्टी पे लागू होता है या ये दोनों पे लागू होता है। तो इसका देखिए अगर आपको इंटरप्रेट करने के लिए, एक्सप्लेन करने के लिए बोला जाए तो आपको क्या जवाब देना है, it mainly deals in transfers of immovable properties. Mainly जो है Transfer of Property Act जो है ये इमूवेबल प्रॉपर्टी के ऊपर डील करता है, इमूवेबल प्रॉपर्टी के रूल्स बताता है, उनको गवर्न करता है। कुछ सेक्शंस, कुछ प्रोविजंस हैं जो मूवेबल प्रॉपर्टीज के ऊपर भी लागू होते हैं इसके। Transfer of movable properties are regulated by sale of goods act 1930। जो मूवेबल प्रॉपर्टी से रिलेटेड कानून है वो मेनली गवर्न होते हैं सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट 1930 से। हाउएवर सेक्शन 5 से 37, जो सेक्शन 5 से 37 है TPA के, ये मूवेबल और इमूवेबल दोनों के ऊपर ही लागू होते हैं। इनके अंदर कुछ बेसिक रूल्स और फंडामेंटल्स बताए गए हैं ट्रांसफर से रिलेटेड, तो ये मूवेबल्स और इमूवेबल्स के लिए सेम है। उसके बाद 38 से लेके 53 ए तक जो है applies only on immovable properties. Further, in some specific transfers are concerned the definitions of gifts and exchange. इनके केसेस में भी ये लिमिटेड नहीं है सिर्फ इमूवेबल प्रॉपर्टीज तक, ठीक है। In the act are not limited to immovable properties. जब आप गिफ्ट पढ़ेंगे, गिफ्ट की डेफिनेशन जो है अगर आप इसकी पढ़ेंगे तो गिफ्ट की डेफिनेशन के अंदर साफ तौर पे बताया गया है कि वो मूवेबल प्रॉपर्टी की भी हो सकती है और इमूवेबल प्रॉपर्टी की भी हो सकती है। Are not limited to immovable properties, they include the gift and exchange also of movables. अब ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट है इसका कि मुस्लिम लॉ के ऊपर इसका क्या एप्लीकेशन है। अब आपसे अगर ये क्वेश्चन पूछा जाए कि क्या TPA जो है, अगर दो मुस्लिम्स जो है प्रॉपर्टी को ट्रांसफर करते हैं एक से दूसरे को, तो क्या उनके ऊपर TPA लागू होगा? देखिए ध्यान रखिएगा, कुछ बेसिक टर्म्स को आप समझ लीजिएगा जब TPA आप पढ़िएगा, उस बेसिक टर्म्स को आपको हम समझाते हैं। जैसे जब आप TPA पढ़ेंगे तो कई बार आप TPA के अंदर पढ़ेंगे प्रॉपर्टी के लिए खाली वर्ड इस्तेमाल हुआ ट्रांसफर। अब ट्रांसफर का मतलब क्या हुआ? ट्रांसफर के अंदर बहुत सारी चीजें आती हैं। ट्रांसफर जो होता है इसके अंदर बहुत सारी चीजें आती हैं, ठीक है। एक ट्रांसफर का वर्ड आप पढ़ेंगे और एक पढ़ेंगे transfer of interest, transfer of right. ये तीन वर्ड्स आप अक्सर पढ़ेंगे तो आप इसको पढ़ के कंफ्यूज मत होइएगा, आप इसको समझ लीजिए पहले क्या होता है। जब हम कहते हैं प्रॉपर्टी के ट्रांसफर होने की बात है तो ट्रांसफर के अंदर TPA के अंदर जो ट्रांसफर बताए गए हैं जैसे सेल, एक्सचेंज, लीज, गिफ्ट, ये सब आ सकते हैं इसके अंदर, ठीक है। तो जब इसलिए एक वर्ड ये इस्तेमाल कर देते हैं ट्रांसफर की, सारी चीजें इसके अंदर कवर हो जाए, तो इसलिए, इसलिए इसका नाम है Transfer of Property Act. इसका नाम ये नहीं है transfer of property in sale, exchange, mortgage, gift, खाली एक वर्ड डाल दिया ट्रांसफर। अब जितने भी मेथड हैं ट्रांसफर होने के वो TPA के अंदर दिए गए हुए हैं, और जिन पे ये लागू नहीं होता वो हम लोगों ने समझ लिया था बाय ऑपरेशन ऑफ लॉ। अब जब प्रॉपर्टी ट्रांसफर होती है तो आप ये भी तो सोचिए कि प्रॉपर्टी जो है ये एक collection of rights and interest है। एक प्रॉपर्टी जो है वो collection of rights and interest है। जैसे फॉर एग्जांपल आपको बताते हैं, जैसे अब जैसे सपोज that कि अब आपका कोई मकान है, ठीक है, यह आपका एक घर है, आप इसके ओनर हैं, आप इसके मालिक हैं, ठीक है। तो अब आपके पास इसकी एक एब्सोल्यूट ओनरशिप है, आप इसके एक एब्सोल्यूट मालिक हैं, इसकी एब्सोल्यूट इंटरेस्ट एंड राइट्स आपके पास है, ठीक है। सपोज that कि आप हैं, इसका complete control, complete ownership, complete rights and interest आपके पास है क्योंकि आप इसके ओनर हैं, ये आपका घर है। आपने इस व्यक्ति को ये प्रॉपर्टी जो है रहने के लिए दे दिया लीज के, इस इंसान को आपने लीज पे दे दिया ये प्रॉपर्टी। अब जब आपने इसको लीज पे दिया तो आपके पास तो ये प्रॉपर्टी है, आप तो इसके मालिक हैं, कंप्लीट राइट्स हैं। अब आप क्या कर रहे हैं, तो प्रॉपर्टी तो अपनी ही जगह पे रहेगी ना, प्रॉपर्टी तो एक जगह से दूसरी जगह जा ही नहीं रही, वो तो एक ही जगह पे है। आप अपना कुछ राइट्स और इंटरेस्ट, यहाँ पे जो रहने का आपका राइट था और जो इंटरेस्ट था वो आप ट्रांसफर कर रहे हैं इस इंसान को। तो इसलिए आप TPA जब पढ़ेंगे तो उसके अंदर बार-बार कई जगह पे ये वर्ड्स आएँगे, transfer of interest, transfer of rights. अगर आप इसको एज अ होल ट्रांसफर कर देते हैं, जैसे सेल के केस में होता है, गिफ्ट के केस में होता है, तो ये पूरी चली जाएगी इसके पास, तो कहा जाएगा कि पूरे राइट्स एंड इंटरेस्ट इसके पास चले गए। लेकिन आपने तो कुछ राइट्स ट्रांसफर करें, जैसे वहां पे रहने के राइट्स, तो यहां पास आप जो भेज रहे हैं इसके पास ये कुछ राइट्स जा रहे हैं, तो इसलिए इसको हमको लोग कह सकते हैं ट्रांसफर ऑफ इंटरेस्ट। आपका कुछ इंटरेस्ट जो है इसके पास ट्रांसफर हो रहा है, ठीक है। हम्म, अब देखिए मुस्लिम लॉ के केस में क्या है, तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है क्या TPA मुस्लिम लॉ के ऊपर लागू होता है, यानी अगर ये मुस्लिम्स के बीच में ट्रांसफर हो रहा है क्या ये उसके ऊपर लागू होता है, तो बिल्कुल लागू होता है। कुछ इसके एक्सेप्शन है, जैसे as per section 2 provisions of chapter second, जो चैप्टर सेकंड है TPA का, जिसके अंदर बेसिक फंडामेंटल्स कुछ बताए गए हैं प्रॉपर्टी के ट्रांसफर को लेके, और this act do not affect any inconsistent rule. ये कह रहा है कि जो चैप्टर सेकंड है Transfer of Property Act का, इसके अंदर जो रूल्स दिए गए हैं, अगर ये कोई रूल जो है मुस्लिम लॉ के इनकंसिस्टेंट है, मतलब उससे टकराते हैं ऑफ मुस्लिम पर्सनल लॉ, तो यहाँ पे क्या होगा, as per section 2 provision of this chapter of this act do not affect. अगर मुस्लिम लॉ के कुछ प्रोविजन इसके चैप्टर 2 के प्रोविजन से टकराते हैं तो क्या होगा, मुस्लिम लॉ के जो प्रोविजन है वो प्रिवेल करेंगे, वो लागू होंगे, वो माने जाएँगे। देखिए क्या कह रहा है, as per section 2 provisions of chapter second of this act do not affect any inconsistent. Inconsistent मतलब टकराव वाले को अफेक्ट नहीं करेगा। अगर टकराव नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है, टकराव वाले any inconsistent rule of Muslim personal law. और गिफ्ट के केस में क्या है, and gifts made by Muslims are governed by the Muslim law of Hiba. अब हिबा का मुस्लिम लॉ में हमारे पास कानून है हिबा का, हिबा गिफ्ट जो हम लोग मुस्लिम लॉ के अंदर कवर करेंगे, तो हमारे पास हिबा का कानून ऑलरेडी है। तो ये कह रहा है and gifts made by Muslims are governed by the Muslim law of Hiba. Section 29 जो है TPA का of the transfer of property act, वो स्पेसिफिकली इस चीज के लिए प्रोवाइड करता है that the provisions of chapter seventh, chapter seventh जो है ये गिफ्ट के ऊपर डील करता है, which is on gift would not be made applicable to gift made by Muslims. अब आगे हम लोग देखते हैं इसके अंदर कुछ बचा। हम्म, अब जब हम लोग Transfer of Property Act में आगे जाएँगे, सेक्शन 2 में जब जाएँगे तो सेक्शन 2 जो है उसके अंदर बहुत सारे पॉइंट्स बताए गए हैं TPA की ही एप्लीकेशन को लेके। तो उसके सेक्शंस को पढ़ के हमें यह पता चलता है कि TPA जो है ये रेट्रोस्पेक्टिव ऑपरेशन में नहीं आया, ये प्रोस्पेक्टिव इन नेचर है। मतलब कि जो पुराने राइट्स एंड लाइबिलिटीज आ रही थी ये उनको अफेक्ट नहीं कर रहा था। The act is not retrospective, therefore the rights और liabilities with respect to any property which existed before the commencement of this act shall remain unaffected. There is a general rule, एक जनरल रूल होता है ये कि unless a contrary intention is expressly indicated, new, new enactment is not res-, retrospectively applicable to lays down the general rule with regard to the provision of Transfer of Property Act. ये सेक्शन 2C के अंदर बताया गया। तो ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी जो है ये प्रोस्पेक्टिव इन नेचर है, ठीक है। ये पीडीएफ जो है इसको हम अपने ऐप के ऊपर जो है अपलोड कर देंगे, तो आपको ये पीडीएफ भी मिल जाएगी मेरी ऐप के ऊपर। और Transfer of Property Act का ये एक तरीके का इंट्रोडक्टरी वीडियो था जिसमें हम लोगों ने जाना कि Transfer of Property Act किस तरह से लागू होता है, कब लागू हुआ है, इसके प्रोविजन जो है किस तरीके से काम करते हैं, किनके किनके ऊपर ये लागू होता है, और कुछ और बेसिक मीनिंग हम लोगों ने जानी है। अब इसके बाद हम लोग दूसरे पार्ट को कवर करेंगे, दूसरे आगे के सेक्शंस को कवर करेंगे, फिर उसके बाद इंटरप्रिटेशन क्लॉज आएगा। तो हम कोशिश करेंगे कि ये जो मेरे TPA की हम सीरीज शुरू कर रहे हैं इसके अंदर सारे मेजर माइनर पॉइंट्स कवर करते रहें और आपको बताते रहें कि क्या-क्या चीजें एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। जैसे मुस्लिम लॉ वाला पार्ट हमने पूछा, ये एग्जाम में पूछा जाता है। ये पूछा जा सकता है एग्जाम में कि क्या ये रिट्रोस्पेक्टिव इन नेचर है या ये प्रोस्पेक्टिव इन नेचर है, ये क्वेश्चन में पूछा जाता है, ठीक है। उसके साथ साथ मुस्लिम लॉ से रिलेटेड जो है ये बहुत क्वेश्चन में पूछा जाता है, बहुत ज्यादा समझ लीजिए ये इंपॉर्टेंट है कॉन्सेप्ट के लिहाज से कि आपको पता होना चाहिए कि TPA का क्या एप्लीकेशन है। ये पूछा जाता है कि क्या ये मूवेबल पे लागू होता है TPA या इमूवेबल पे, तो आपको बताना है कि कौन-कौन से सेक्शंस हमने आपको बताए हैं कि इसके अंदर एक्सेप्शन है। और उसके साथ साथ TPA से पहले कौन से लॉज जो थे वो गवर्न कर रहे थे भारत के अंदर, और जैसे ये इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट को कंप्लीट करता है, इसका प्रोविजन सेक्शन 4 के अंदर दिया गया है, ये सब प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन में पूछ लिया जाता है। तो अगर आप इसको वीडियो में एक देख रहे हैं तो आपके दिमाग में बैठ जाएगा। उसके बाद प्रियम्बल, प्रियम्बल बड़ा इंपॉर्टेंट है TPA का। प्रियम्बल के अंदर क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो इंपॉर्टेंट है, जैसे हमने आपको बताया बाय एक्ट ऑफ पार्टीज का एक्सप्रेशन इस्तेमाल हुआ है, इसके अंदर बोला गया define and amend certain parts, ना कि कंसोलिडेशन का वर्ड इस्तेमाल हुआ, कंसोलिडेट करने का वर्ड इस्तेमाल हुआ जैसे सीआरपीसी और सीपीसी के अंदर इस्तेमाल हुआ है। तो इससे हमें पता चल जाता है कि ये बाय एक्ट ऑफ पार्टीज के ऊपर लागू होता है, बाय ऑपरेशन ऑफ लॉ के ऊपर लागू नहीं होता है। ये भी हमने आपको बताया था कि बाय ऑपरेशन ऑफ लॉ का क्या मतलब होता है, ठीक है। इससे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो TPA में पूछ लिया जाता है कि यार TPA जो है लागू होता है बाय एक्ट ऑफ पार्टीज या बाय ऑपरेशन ऑफ लॉ के ऊपर। तो I hope कि ये वीडियो आपको समझ में आई होगी अच्छे से, और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो ज़रूर लाइक करिएगा और मुझे Instagram, Facebook और Twitter के ऊपर फॉलो करना मत भूलिएगा। Instagram पे मेरी आईडी है najeebkhan11, जो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी।